देख बिना ब्रेक ज़नलोड टाक अप हुआ शुल ने मेरे बतीजे थे जो इस्पेक्टिल है जिसमा आग लई है हुआ फायर हाइडेंट यहां पर नहीं है किसी जमाने में फायर हाइडेंट पर पानी के लाइन भी यहां पर निश्ची तुरुष से सब आग के डेर के उपर पुरानी दिल्ली है आज यह दुरुगटना जो देखिए यह दुरुगटना बार-बार हो गई यहां पर क्योंकि यह रिहाईची इलाके हैं यहां पर कमर्शल एक्टिविटियां होती है दिल्ली के फिल्मिस्तान में फैलती हुई इस आग के समानांतर जारी इस समवाद ने पत्थरों का सीना भी छील दिया हिल गई धर्ती चीतकारों से ऐसा लग रहा था जैसे कुछ बचा ही नहीं किसी के पास कुछ कहने को, किसी के पास कुछ बताने को, किसी के पास कुछ समझाने को नेताओं की मगर मच्छी समवेदना का परियतन शुरू हुआ बड़ी बड़ी गारियों से पहुचने वालों ने मौतों का दाम लगाना शुरू किया पाँच हजाद से लेकर दस लाख तक तुम्हारी दुनिया खाक हो गई, तो हो गई, हम खरीद लेंगे तुम्हारे आसो तुम्हारा दर्द तुम्हारी लुटी हुई दुनिया, तुम तो बस दाम बताओ दाम पांस-पांस लाख रुपए, दस-दस लाख रुपए का एक-एक लाख रुपए मुआफ़ा दिया जाएगा दिरसल ये मुआफ़ा जनता के चुने हुए नुमाइंदों के जनता के प्रती बेईमान और बेशर्म हो जाने के खीमत है बीजेपी वाले कह रहे थे, आम आदमी पार्टी वालों से पूछो केजरिवाल के सिपाही कह रहे थे, हमारा काम तो जाच कराना है, सवाल तो बीजेपी वालों से पूछो एक भी लिंटल लगता है, इटा लगता है, कोई निर्माड होता है भाजपा सासित M.C.D. के अफसर उसके नेता और पुलिस वाले पहुँचके वहाँ धनुगा ही करते हैं और इस तरह का अवैद निर्माड करवाते हैं अगर किसी घर में अवैद फैक्टरी चल रही है तो उसको सील कराने की जिम्मेदारी भी M.C.D. की है इसमें दिल्ली सरकार का रोल कहां आता है किसी भी राज्य में कोई घटना दुर घटना है तो उसकी जिम्मेदारी उसी राज्य की सरकार के उपर है तो दिल्ली सरकार की जिम्मेदारी है अगर दिल्ली सरकार सबको बिठाए और वो बैठने से मना करें तब मैं समझूंगा कि politics हो रही है पर दिली सरकार साथों MP से बात नहीं करें MCD से बात नहीं करें उसको fund नहीं दे कि इंद सरकार जो योजना लाए उसको लागू नहीं करें तो जिम्मेदारी किसकी होगी ये आवाजें इस बात का बयान हैं कि इतवार की उस आग में केवल 43 लोग नहीं मरे हैं सत्ता का इमान भी खाक हो गया, जन्तंत्र का भरोसा भी खाक हो गया, बदलाओ का यखीन भी खाक हो गया आज से 22 साल पहले जब उपहाद सिनमा की आग में 69 लोग जल कर मर गये थे, तो लगा था कुछ बदलेगा उस समय बीजेपी की सरकार हुआ करती थी दिल्ली में और तब के मुख्यमंत्री साहीब सिंग वर्मा ने वही कहा था जो आज केजरिवाल बोल रहे बीच में 15 साल तक कॉंग्रेस का राज रहा, लेकिन ना आग बीजेपी बुझा पाई, ना कॉंग्रेस और ना आम आदमी पाटी सब एक दूसरे से लड़ते रहे, बस्तियां जलती रही, खाक होते रहे कारखाने, मरते रहे लोग, हिसाब देखेंगे तो आप सिहार उठेंगे दिल्ली में आग लगने से औसतन एक आदमी की रोज मौत होती, ना दिल्ली सरकार कुछ करती है, ना एमसीडी दिल्ली में आग लगने से रोज औसतन छे लोग जुलस चाते हैं, ना दिल्ली सरकार कुछ करती है, ना एमसीडी दिल्ली में फायल सेफटी डिपार्टमेंट के 45 फीसद पद खाली पड़े हुए है, ना दिल्ली सरकार कुछ करती है, और ना एमसीडी हर साल सेकड़ों लोगों की जाने जाती है आग लगने से लेकिन बीजेपी की MCD कह देती है दिल्ली सरकार से पूछो और आम आत्मी पार्टी की सरकार कह देती है MCD से पूछो और ये हाल तब भी था जब MCD में कॉंग्रेस पार्टी का जलवा था और सरकार में बीजे पी का जरा हिसाब देखिए पिछले तीन साल का 2014-15 में आगजनी की घटनाएं घटी 23,242 मौते 291 15-16 में घटनाएं बढ़कर हो गई 27,89 मौते 349 16-17 में घटनाएं बढ़कर हो गई 30,282 मौते 217 मतलब सरकारे मजबूत होती गई और इंतजाम स्वाहा होते गए जनता बेचारी होती गई तीनों में MCD में बीजे पी के प्रतापी मेयर है केंदर में बीजे पी की प्रतापी सरकार है और दिल्ली में आम आदमी पार्टी की प्रतापी सरकार और पूछिये जिम्मेदार कौन तो सबका प्रताप जल कर खाक हो जाता है जून 1997 उपहाद सिनिमा में आग लगी 69 लोग मर गए 103 खायल सरकार थी बीजे पी नवंबर 2011 पीरागड़ी की फैक्टरी में आग लगती है 9 लोगों की मौत हो जाती है सरकार थी कॉंग्रेस की 2011 के उसी महीने में नंद नगरी के सामुदाई केंदर में आग लग गई 15 लोग मर गए सरकार उसी कॉंग्रेस की भरवरी 2019 में करोल बाग के होटेल में आग लग गई 17 लोग मर गए सरकार आम आग अदमी पार्टी की और अब फिलमिस्तान की आग 43 लोगों की मौत लेकिन लाजनीत का तमाशा नहीं बदला उसके खेल नहीं बदले उसकी बेशर्मिया नहीं बदले मैं फिर मांग करता हूँ के जिवाली ते मैंने मेजिस्टिरियल इंक्वाइरी के ओर्डर दे दी है इसकी उच्चस्तरिय जाच होनी चाहिए एक राम दीन